हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं फिर से आपके सामने लीनियर इक्वेशन के Word Problems को सॉल्व करूँगा। इन Word Problems में आज दरअसल में speed और time और distance से जुड़ा हुआ सवाल है। बहुत बच्चों को इसमें बहुत दिक्कत होती है, तो मैं काफ़ी सारे क्वेश्चंस मैंने सेलेक्ट किए, अराउंड ट्वेल्व क्वेश्चंस हैं वो सेलेक्ट किए हैं। वो आपके पूरे एनसीईआरटी को कवर कर लेगा, आर डी शर्मा को कवर कर लेगा और एग्जाम्पलर प्रॉब्लम को भी कवर कर लेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हर एक सवाल को बनाने से पहले मैं उसमें जो कॉन्सेप्ट, जो बेसिक फंडामेंटल जो इन्वॉल्व होता है वो समझाऊँगा, उसके बाद सवाल बनाऊँगा। तो ऑफकोर्स थोड़ा time लगेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग। सबसे पहला सवाल ये है और बहुत ही <clears throat> basic है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सबसे पहला क्वेश्चन है मेरा, points A and B are 70 kilometre apart. मान लेते हैं कि ये एक पॉइंट है ए और बी। तो इसको समझने के लिए ये जो क्वेश्चन है मैं समझ रहा हूँ कि ये मैंने पढ़ा हुआ है, तो इसको समझाने के लिए मैं पहले आपसे बहुत बेसिक सा चीज़ों को डिस्कस करता हूँ। ये आपका स्कूल है, आ, स्कूल है और ये आपका घर है, होम। आपके स्कूल और आपके घर के बीच की दूरी फाइव किलोमीटर है, पाँच किलोमीटर। यहाँ से आप स्कूल आपका ख़त्म होता है, ओवर होता है। आपके घर से लोगों ने पहले ही बात कर ली थी कि आज वो आपको पिक करने के लिए स्कूल बस से आप नहीं आते हैं, आपके घर वाले आपको स्कूल से लाने जाएँगे आज किसी वजह से, कहीं जाना है आपको, तो घर वाले आपको स्कूल से पिक करेंगे। तो आप लोगों ने ये तय कर लिया था कि भाई मैं ना स्कूल में नहीं रहूँगा क्योंकि स्कूल इतनी देर रुकने नहीं देगा, तो मैं वॉक करके आ रहा हूँ, यहाँ से वॉक करके आप चलेंगे, इधर जा रहे होंगे। और स्कूल वाले, सॉरी आपके घर से जो लोग हैं वो भी इधर से चलेंगे गाड़ी से या जैसे भी होगा चलेंगे, और आप दोनों एक जगह पे आके मिल जाएँगे। मान लेते हैं इस जगह पे आप मिल गए। तो ऐसे सिनेरियो में क्या होगा, क्या आपको पाँच किलोमीटर पूरा चलना पड़ेगा या आपके घर वालों को पूरा का पूरा पाँच किलोमीटर चलना पड़ेगा? पहला सवाल। तो जवाब है नहीं। आप कुछ किलोमीटर तक जाएँगे, मान लेते हैं आप दो किलोमीटर चले, घर वाले तीन किलोमीटर चले, तो आप मिल जाएँगे। दूसरी भाषा में कहें कि अगर आपके घर वालों को पूरा नहीं चलना पड़ा, तो अगर वो पूरा पहुँचने में, अगर पैदल पहुँचने में एक घंटा लगता है, तो उन्होंने पूरा एक घंटा तो उनको लगेगा नहीं। वो मान लेते हैं आधे घंटे या चालीस मिनट में वो आपसे मिल लेंगे। मतलब वो चालीस मिनट मिनट चले और आप यहाँ पे कुछ मान लेते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट जो भी आप चलेंगे, ट्वेंटी फाइव मिनट मान लेते हैं आप भी चलें।
तो आ, इनको भी पूरा नहीं चलना पड़ा और आपको भी पूरा यहाँ से घर पहुँचने में जितना चलना था नहीं चलना पड़ा। मतलब आपके घर वालों को थोड़ा सा चले तो आप मिल गए और आप भी थोड़ा सा आगे गए तो आपके घर वाले आपको मिल गए। ऐसा करने के दौरान आपको भी बहुत कम time लगा घर वालों से मिलने में और आपके घर वालों को भी बहुत कम time लगा आपसे मिलने में। तो ये एक सिनारियो है। मतलब मैं अगर ऐसे कहूँ कि ये जो पाँच किलोमीटर है इसको आप दोनों ने मिल के तय किया है ना, दो किलोमीटर आपने तय किया, तीन किलोमीटर आपके घर वालों ने तय किया और तीन दोनों मिला देंगे तो पाँच किलोमीटर हमारा distance पूरा कवर हो गया। तो जाहिर सी बात है दो किलोमीटर अगर आपको चलना पड़ा है स्कूल से एक मिड पॉइंट तक पहुँचने के लिए, मिड पॉइंट नहीं कोई भी एक पॉइंट तक पहुँचने में, तो आपको एक सर्टन time लगा होगा और आपके घर वालों को भी तीन किलोमीटर अगर वो चले हैं तो कुछ समय लगा होगा। तो दोनों को मिला देंगे तो टोटल time हो जाएगा। लेकिन ये तय है कि दोनों को पूरा नहीं चलना पड़ा है, मतलब दोनों ने अपना अपना समय बचाया है। ऐसे कहें कि distance अगर हम आपने जो चले हैं और आपके घर वाले जो चले हैं दोनों के distance को जोड़ देंगे तो पूरा distance मिल जाएगा। ये बात तो आप सहमत होंगे। चलिए अब इसका दूसरा पहलू देखते हैं। अगर ऐसा हो जाए, यही कॉन्सेप्ट, यही वाला सेम लॉजिक अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ। ये होम है और ये स्कूल है आपका, S C H double O L, और ये होम है। अब क्या हुआ कि आपके घर वाले जो हैं वो यहाँ पे एक मॉल है, यहाँ पे है, मॉल कह लीजिए या मार्केट कह लीजिए, वो लोग यहाँ पे हैं, मार्केट में हैं। और आपके घर की मतलब फिर से वही दूरी तो पाँच किलोमीटर ही है ना स्कूल से घर की, जो ऊपर थी वही है। और आपके घर वाले यहाँ हैं। आपको उन्होंने कहा कि ऐसा है कि तुम ना स्कूल के बाद सीधे यहीं आ जाना, तो आप पैदल जाइए, जैसे जाना है आप जाइए। आप जब यहाँ से यहाँ चलेंगे, यहाँ से यहाँ पहुँचेंगे और आपके घर वाले जब यहाँ से यहाँ पहुँचेंगे, कौन ज़्यादा distance को ट्रैवल किया है? ऑफ कोर्स आपने ज़्यादा distance को ट्रैवल किया, आपके घर वालों ने कम ट्रैवल किया। तो इससे बहुत सारी बातें सामने आती हैं। पहला कि अगर स्कूल से मॉल तक का distance को देख लें, मान लेते हैं स्कूल से मॉल तक का distance नाइन किलोमीटर है। स्कूल से मॉल यहाँ से लेकर के अगर यहाँ तक का distance अगर आप देखेंगे तो मान लेते हैं नाइन किलोमीटर, और होम से मॉल जो है वो फोर किलोमीटर है। तो पूरा नाइन में से अगर ये वाला, वैसे भी आप सोच सकते हैं ये तो है ना, कि अगर पूरा हम यहाँ से लेकर के इस पूरे distance को, पूरे के पूरे distance को में से, पूरा distance में से अगर ये हम पर्पल वाला अगर माइनस कर देंगे तो कौन सा distance बचेगा? यही वाला distance बचेगा, पाँच किलोमीटर ही बचेगा। तो मतलब अगर मैं पूरे नाइन किलोमीटर में से पूरा फोर किलोमीटर सब्ट्रैक्ट कर दूँगा तो पाँच किलोमीटर बचेगा। बहुत क्लियर है यहाँ पे।
ठीक है, एक और बात यहाँ पे आती है कि अगर मान लेते हैं कि दो के दोनों लोग एक केस ले लेते हैं कि दो के दोनों लोग एक ही time पे स्टार्ट करते हैं, एक ही time मतलब घड़ी देखा बोला कि अच्छा मैं भी तीन बजे आ, आपकी फैमिली ने बोला कि भाई हम लोग तीन बजे घर से निकलेंगे और आपकी छुट्टी भी आ, तीन बजे होती है और आप भी तीन बजे वहाँ से निकलेंगे, तो दोनों तीन बजे निकलते हैं और दोनों आकर के मॉल पे मिलते हैं। मतलब जिस समय आपके घर वाले बस ऑटो से उतर रहे होते हैं या फिर बाइक से उतर रहे होते हैं या कार से उतर रहे होते हैं या जैसे ही वो मॉल के गेट के पास पहुँचते हैं तब तक आप भी पहुँच जाते हैं, एग्जैक्टली उसी समय पे आप पहुँच जाते हैं। मतलब वो मॉल के गेट पे एंट्री ले ही रहे थे तब तक आप पहुँच गए। इससे एक और बात का पता लगता है कि जाहिर सी बात है आपकी speed बहुत ज़्यादा रही होगी या ज़्यादा रही होगी। किससे ज़्यादा रही होगी? आपके घर वालों से। क्यों ज़्यादा रही होगी? क्योंकि आपने 9 किलोमीटर ट्रैवल किया, आपके घर वालों ने 4 किलोमीटर ट्रैवल किया। दोनों के स्टार्ट करने का time सेम था तीन बजे और दोनों चार बजे वहाँ जाके मिल गए। तो आपके घर वालों ने एक घंटे में चार किलोमीटर ट्रैवल किया और आपने उसी एक घंटे में तीन बजे ही आप भी चले और चार बजे आप उनसे मिल गए वहाँ पे, दोनों एकदम एग्जैक्टली एंट्री पॉइंट पे मिल गए और आप भी चार बजे उनसे मिल जाते हैं। तो आपने भी एक घंटे में नौ किलोमीटर ट्रैवल किया, वो एक घंटे में चार किलोमीटर ट्रैवल करते हैं और आप एक घंटे में नौ किलोमीटर ट्रैवल करते हैं। तो किसका speed ज़्यादा है? जाहिर सी बात है आपका speed बहुत ज़्यादा होगा। तो ये दो कॉन्सेप्ट को हम लोग ध्यान रखेंगे और इसी फंडामेंटल पे मैं क्वेश्चन बनाऊँगा। ओके, अब क्वेश्चन है point A and B are 70 kilometre apart. तो मैं पिक्चर फिर से बना लेता हूं एक। ए एक पॉइंट है और बी एक दूसरा पॉइंट है। इन दोनों के बीच में 70 किलोमीटर की दूरी है, मतलब distance इन दोनों के बीच में 70 किलोमीटर है। मैंने ये सारा एग्जाम्पल अभी आपको दे दिया, इसी को स्केल डाउन कर दिया था। अब वही मैं पढ़ के उसी चीज को दोबारा लिख रहा हूं, मतलब नंबर्स बदला हुआ है। A car starts from A and another car starts from B simultaneously. Simultaneously का मतलब एक साथ ही स्टार्ट होता है, एक साथ मतलब एक ही time पे स्टार्ट होता है, आप ऐसे समझ लीजिए। Full stop. If they travel in the same direction they meet in seven hour. अगर वो एक ही डायरेक्शन में चलते हैं, एक ही डायरेक्शन मतलब एक नॉर्थ में जा रहा है दूसरा भी नॉर्थ में जा रहा है, तो एज्यूम कर लेते हैं हम कि ये इस डायरेक्शन में जा रहे हैं। मैं ब्लू से इसको मार्क करता हूं, इस डायरेक्शन में, यहां ये ए भी इसी डायरेक्शन में जा रहा है, मैं एरो लगा देता हूं ए के लिए इधर, और बी भी इसी डायरेक्शन में जा रहा है, तो दोनों सेम डायरेक्शन, इसी को सेम डायरेक्शन कहते हैं।
तो बी यहाँ से स्टार्ट हुआ और चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा इस डायरेक्शन में, और ए यहाँ से, ऑफकोर्स ए यहाँ से स्टार्ट हुआ और ये इस डायरेक्शन में चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा और जा करके ये यहाँ पे मिल जाते हैं एक दूसरे। बोला they meet in seven hours. मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ। तो ये दोनों एक दूसरे को यहाँ पे आके मिलते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, तो मतलब समय कितना लगा इसको पहुँचने में, सेवन आवर्स, और इनको कितना समय लगा, सेवन आवर्स। तो भी सेवन आवर्स लगा क्योंकि दोनों एक ही साथ स्टार्ट हुए थे। चलिए मैं एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लीजिए दोनों दोपहर में दो बजे स्टार्ट हुआ, तो बी भी एक पॉइंट हम ले लेते हैं यहाँ पे सी। बी को सी तक पहुँचने में दो बजे स्टार्ट हुए थे, सात घंटा लगा, तो नौ बजे रात को यहाँ पहुँचे। और ए भी दो बजे ही स्टार्ट हुआ था, दोनों एक साथ स्टार्ट हुए थे और सात घंटा ए को भी लगा, तो ये भी नौ बजे यहाँ पहुँचा, है ना। तो नौ बजे ये भी बी भी पहुँचा और नौ बजे ए भी पहुँचा, तो किसकी speed ज़्यादा रही होगी आप सोच के बताइए। जाहिर सी बात है speed जो है वो बी की कम रही है, क्योंकि बी सात घंटे में सिर्फ इतना ही distance ट्रैवल कर पाया, जबकि उसी सात घंटे में ए ने ज़्यादा distance ट्रैवल किया। तो ज़्यादा distance ट्रैवल करने के लिए आपको speed बढ़ानी पड़ेगी, है ना। जितना ज़्यादा आप speed बढ़ाएँगे उतनी तेज़ी से आप जा पाएँगे, उतना ज़्यादा आप distance कवर करेंगे। तो ये एक आ, मतलब जो मैंने एक डायग्राम बना लिया समझने के लिए। अच्छा, अब आगे पढ़ते हैं। If they travel in the same direction they meet in seven hours, but if they travel towards each other they meet in one hour. Find the speed of the two cars. Okay, अब बोला गया कि अगर ये दोनों एक ही डायरेक्शन में, ऑपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं तो they meet in one hour, ये वन आवर में मीट कर जाते हैं। They meet in one hour, yes. Find the speed of the car. तो मुझे नहीं पता speed of the car क्या है, ए की speed कितनी है, बी की speed कितनी है, मैं नहीं जानता। ये तो तय है कि बी की कार, बी के कार की speed कम है और ए के कार की speed ज़्यादा है। ओके, मतलब एक की ज़्यादा एक की कम है। अब ये मैं नहीं जानता, हो सकता है कि ये तो मैंने सी इधर बनाया, हो सकता है सी उस तरफ हो, तो ए और या फिर ए इधर हो बी उधर हो, ये कुछ भी हो सकता है, लेकिन एक की बहुत ज़्यादा है दूसरे की कम है। तो मैं लिखता हूँ let the speed of the car of the car A, मतलब ए पॉइंट से जो स्टार्ट हो रहा है, is equals to small a, and speed of the car capital B equals to small B, है ना। मैंने मान लिया कि जो कार बी से स्टार्ट हो रही है उसका speed B kilometre per hour है। मैं लिख लेता हूँ यहाँ किलोमीटर पर आवर। हमेशा जो स्टैंडर्ड यूनिट होता है वो किलोमीटर पर आवर ही होता है, तो अगर कुछ नहीं मेंशनड है तो आप हमेशा किलोमीटर पर आवर ही मेंशन करेंगे, कुछ और नहीं। और जो कार ए की स्पीड है वो ए किलोमीटर पर आवर है। ये बात क्लियर हो गई। चलिए अब कुछ ब-, हम लोग बेसिक जो फिजिक्स का जो रिलेशनशिप है स्पीड, time और distance का, वो देख लेते हैं। हम जानते हैं कि speed is equal to distance upon time, या वेलोसिटी भी आप कह सकते हैं, लेकिन यहाँ वेलोसिटी की जरूरत नहीं है, वर्ड भी यूज नहीं किया गया इसलिए। Speed is equal to distance upon time होता है। अब ज़रूरत पड़ने पे हम यहाँ पे ऐसा भी कर सकते हैं, distance equals to, sorry line नहीं है, दूसरा रिलेशन है speed into time equals to distance, इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया तो distance. और तीसरा रिलेशनशिप भी हम तैयार कर सकते हैं, है ना, और वो कुछ और है, जैसे speed time, और तो हम time के टर्म्स में भी रिलेशनशिप तैयार कर सकते हैं कि time is equals to distance upon speed. इनमें से जो मुझे ज़रूरत पड़ेगी मैं वो यूज़ कर लूँ। ओके, अब देखिए एक और बात मैं यहाँ बता देना चाहता हूँ, इससे पहले हम आगे बढ़ें, वो ये है कि आप जब कंपेयर करते हैं, ऐड करते हैं, तो वो एक जैसी चीज़ें ही होनी चाहिए। मतलब स्पीड को आप स्पीड से ऐड करेंगे, distance को distance से ऐड करेंगे, time को time से ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे, आप जो भी करेंगे एक जैसी चीज़ें होनी चाहिए। अब देखिए जरा यहाँ पे ए का स्पीड, मतलब ए की जो गाड़ी है, ए अपनी गाड़ी में जब बैठ के जा रहा है तो उसकी स्पीड हम नहीं जानते कि, तो हमने माना है कि उसकी स्पीड एक किलोमीटर है। हम ये भी नहीं जानते कि सी तक की दूरी कितनी है, ये भी हम नहीं जानते। हम जानते हैं कि ए से बी की दूरी जो है, distance जो है, वो 70 किलोमीटर है। हम ये भी नहीं जानते कि ए की स्पीड कितनी है, बी की स्पीड कितनी है। हम ये जरूर जानते हैं कि कितने देर में मिला, तो time हम जानते हैं, और distance हम सी तक का तो नहीं जानते, बट ए से बी तक का जानते हैं। तो जो हम जानते हैं उसका हम इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए ये रिलेशनशिप मैं एक बार लगा के देखता हूं, मैं ये वाला भी देखूँगा और कहेंगे तो ये वाला भी ट्राई करूँगा, देखेंगे आप तब। सिर्फ मैं रिलेशनशिप आपको समझ, समझाता हूँ, अच्छे से समझिए आप। अगर एक दो क्वेश्चन में अगर आप रिलेशनशिप समझ लेंगे तो कभी आपको आगे पीछे करना होगा तो आपको दुविधा नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब हम करते हैं speed is equal to distance, मैं पहले ये लगाता हूँ स्पीड इंटू time. अब मेरे पास दे रखा है स्पीड कितना है कार ए का, तो हम लिखते हैं, अ, distance travelled Distance travelled travelled by small A, car small A. तो कार स्मॉल ए से कितना distance ट्रेवल हुआ? Seven into A, sorry, seven into A, मतलब ए यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में travelled by A to reach at C, ऐसे लिख लेना चाहिए मुझे, मैं लिख लेता हूँ ताकि आपके लिए एकदम साफ रहे, आप आराम से समझ सकें। To reach at C, to reach C, C तक पहुँचने के लिए आ, जो ए को चलना पड़ा है, ए को जो ड्राइव करनी पड़ी है वो है सेवन इंटू ए। देखिए मैं दोबारा यहाँ दिखाता हूँ, अच्छे से देखिए। ए जो सी तक पहुँचा है, ए जो यहाँ पे ए से स्टार्ट होके जो सी तक पहुँचा है, इस कार का speed कितना मैंने माना है, इस कार की speed मैंने मानी है ए किलोमीटर पर आवर, तो speed इसकी ए किलोमीटर पर आवर हो गई। और वो सात घंटा लेता है वहाँ तक पहुँचने के लिए, लेता है ना, सी तक पहुँचने के लिए सेवन आवर्स लेता है, तो सा, सात घंटा लिया, तो सेवन इंटू ए कर देंगे तो ये तो रिलेशनशिप है, ये तो आप जानते ही हैं। सेवन इंटू ए कर देंगे तो क्या मिलेगा, distance मिलेगा। तो सेवन इंटू ए कर देंगे तो हमें पता लग जाएगा कि ए कितना distance चला। इसको मैं आसान भाषा में समझाता हूँ। चलिए, आप गाड़ी चलाते होंगे या गाड़ी पे बैठे होंगे या खुद भी चलाते होंगे, परिवार के साथ बैठे होंगे या बस में बैठा होगा, कुछ भी आपने बैठा हो। अगर आप मान लीजिए, अगर आपको नाइन्टी किलोमीटर जाना है, नाइन्टी किलोमीटर, और आपकी गाड़ी की speed है थर्टी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, तो आप बता सकते हैं ना कितना किलो, कितना देर इसी speed से चलना पड़ेगा तो नाइन्टी पहुँच जाएगा। मुझे विश्वास है ये आप बता पाइएगा। तो जो कार की speed है मल्टीप्लाइड बाय time कर देंगे तो हमें टोटल distance पता लग जाएगा ना। या फिर कह लीजिएगा अगर हम थर्टी किलोमीटर पर आवर की speed से चलते हैं और तीन घंटे चलते हैं तो हम बता देंगे कि नाइन्टी किलोमीटर हम पहुँचे हैं। ये बात तो अंडरस्टूड है ना। वही मैं भी यहाँ लिख रहा हूँ कि कार का time हमें पता है सात घंटा, जैसे यहाँ time हमें पता है कि तीन घंटा, वैसे ही यहाँ सात घंटा में time पता है कि सात घंटे में ए से सी पे पहुँचता है। और कार का speed भी मुझे पता है, कार की speed है ए किलोमीटर पर आवर, जैसे यहाँ थर्टी किलोमीटर पर आवर है वैसे ही वहाँ पे थर्टी की जगह ए है, क्योंकि नंबर यहाँ दिया हुआ है वहाँ नहीं दिया हुआ है। तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आया, नाइन्टी किलोमीटर पर आवर। उसी तरह से दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो जो भी आएगा, अभी तो जब तक ए पता नहीं है हम कैसे लिख दें, ए मान लो ट्वेंटी होगा तो वन फोर्टी किलोमीटर ट्रैवल कर लिया उसने, तो लेकिन जो भी आएगा ये तो तय है कि distance आएगा। तो ये क्या आया, distance आया कार ए का, मतलब जो कार ए से स्टार्ट हो रही है और सी तक जा रही है। उम्मीद है ये बात आपको क्लियर हो गया होगा। इसी तरह से distance ट्रैवल्ड बाय, मैं बी टू रीच सी ये लिख लेता हूँ, रीच सी मतलब बी से जो कार चल रही है और सी तक जो चलेगी, ये रहा, मैं पर्पल यूज कर लेता हूँ, ये बी से जो कार चल रही है और सी तक जो चलेगी, यहाँ तक पहुंचेगी, इसका distance कितना है ये भी हम नहीं जानते, तो ठीक है हम ये distance को निकाल लेते हैं। लेकिन बी से जो कार चल रही है उसका speed कितना है, बी किलोमीटर पर आवर, तो उसका speed B kilometre per hour है, तो हम लिखेंगे, सही लिखता हूँ, पर्पल को कहीं और यूज कर, उसका लिखेंगे सेवन इंटू बी। अब आप सोच रहे होंगे सेवन क्यों है, सेवन इसलिए है क्योंकि क्वेश्चन में मेंशन्ड है कि दोनों सात घंटे में मिलते हैं, मतलब बी से जो कार चल रही है वो भी सात घंटे में चली है, सात घंटे में पहुँची है सी तक, और ए से जो कार चल रहा है वो भी सात घंटे में वहाँ पे पहुँची है। ठीक है, तो सात घंटे ही लिए बी ने भी, तो बी कितना distance ट्रैवल करेगा, फिर से वही कॉन्सेप्ट है, पूरा मल्टी time, ये रहा time, जैसे थ्री आवर्स है, मल्टीप्लाइड बाय speed, तो यहाँ पे speed कितनी थी कार की, बी किलोमीटर पर आवर, देखिए मैंने लिखा है बी किलोमीटर पर आवर, तो इससे क्या मिलेगा हमें, distance मिलेगा, मिला distance, ठीक है, ओके। अब हम जानते हैं कि ये distance जो पहला वाला जो distance है वो निकला है ए सी, है ना, पहला वाला distance कितना निकला है, ए से सी तक पहुँचने का, तो ए सी distance है, मैं यहाँ ए सी लिख लेता हूँ, A C equals to seven है, और दूसरा वाला सेवन बी कौन सा निकला है, बी सी, मतलब बी से सी तक पहुँचने का distance निकला, तो उसी को बी सी लिखेंगे हम, बी सी। हम ये भी जानते हैं कि ए सी माइनस बी सी जो है वो सेवेंटी किलोमीटर, देखिए है ना, ए से सी तक जो पहुँचेंगे हम, दोबारा ऊपर कर लेता हूँ, पर्पल ओके वाइट कलर ले लेते हैं, ए से सी तक पहुँचेंगे जितना दूर है सी तक पहुँचने में, और माइनस कर देंगे बी से सी तक पहुँचने का दूरी, ये पूरा दूरी माइनस बी से सी तक की दूरी कर देंगे तो कितना मिलेगा, ये ए बी distance मिलेगा, तो वही हम यहाँ पे करेंगे। तो A C minus B C seventy, और ए सी कितना है seven A, minus B C कितना है सेवन बी, तो ये कितना हो गया सेवेंटी। सॉल्व करेंगे इसको, A minus B equals to ten, यहाँ से सेवन कॉमन निकाल लेंगे, सेवेंटी कट गया तो ये हमारा टेन, ये एक इक्वेशन हमारा बन गया। उम्मीद है कि ये इक्वेशन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम दूसरा इक्वेशन बनाते हैं। तो दूसरा इक्वेशन नीचे नहीं जाएँगे क्योंकि पिक्चर आपको बार बार ऊपर देखना पड़ेगा, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको आ, मिटा देता हूँ क्योंकि ये तो मैंने समझा दिया, आपको वीडियो में भी ये मिल जाएगा, आप रिवाइंड करेंगे आपको मिल जाएगा। तो इसको मिटा के मैं यहीं पे बना लेता हूँ और ताकि आप अच्छे से समझ सकें।
ओके, ये सब सवाल को आपको ना समझना ज़्यादा होगा। अगर आप जितना समझेंगे उतना अच्छे से आप बना पाएंगे। अगर आपको लगता है कि आप सीधे आ, किसी का सोल्यूशन देख करके, अब मेरे सोल्यूशन को देख के आप एक क्वेश्चन तो बना लीजिएगा, लेकिन इन जनरल अगर आपको बड़ा क्वेश्चन मिल गया या इसी तरह का दूसरा सवाल मिल गया, आप नहीं समझे हैं तो आपको दिक्कत होगी। तो मेरा सजेशन रहेगा कि आप जरूर सवाल को समझें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओके, अब दूसरा है मेरे पास कि अगर वो दोनों एक ही डायरेक्शन में जाता है, मतलब मैं फिर से यहाँ पिक्चर बना लेता हूँ, ये रहा मेरे पास ए और ये रहा बी, ये रहा ए और ये रहा बी। दोनों अगर अपोजिट डायरेक्शन में, सॉरी not एक डायरेक्शन, दोनों अगर अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं तो दोनों एक घंटे में मिलते हैं। वो आपको मैंने यहाँ पे समझाया कि अगर दोनों अपोजिट में जाएंगे तो थोड़ा सा distance ये भी ट्रैवल करेगा, थोड़ा सा वो भी ट्रैवल करेगा, मतलब ए वाला भी कुछ दूरी जाएगा और बी वाला भी कुछ दूरी जाएगा और दोनों मिल जाएगा, दोनों मिल जाएगा। तो ए को पूरा बी तक नहीं जाना पड़ा और बी को भी पूरा ए तक नहीं जाना पड़ा। तो जब नहीं जाना पड़ा तो जाहिर सी बात है आपका समय बचेगा। बहुत बार आप लोगों ने खुद भी ये बात एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर आपको किसी दोस्त से बीच में नोट्स वगैरह चाहिए, एग्जाम का time है, तो आप ज़्यादा time वेस्ट नहीं करना चाहते, तो आप कहते हैं यार एक काम करना, तू वहाँ पे आ जा, मैं भी यहाँ आ जाता हूँ, तो दे देना फिर निकल जाना। तो इसमें क्या होता है, उसका भी समय बचता है, वो आपके घर तक आता तो उसका ज़्यादा time लगता है और आपको भी उसके घर तक जाना पड़ता, तो, तो आप लोग दोनों एक कोई बीच वाली जगह पे आ जाते हैं जहाँ पे उसका भी समय बचे और आपका भी बचे। ऐसा आप लोग भी किया होगा, नहीं किया होगा तो करके देखिएगा, आपको पता लग जाएगा। तो यही अभी भी हम इसी लॉजिक को फॉलो करेंगे कि अगर ए से लेकर के एक मान लेते हैं कि यहाँ तक आता है ए और बी यहाँ से लेकर के यहाँ तक चलता है, वो जहाँ भी चल रहा हो, मैं नहीं जानता कि कौन ज़्यादा चल रहा है कौन कम चल रहा है, ये जानने की भी हमें ज़रूरत भी नहीं है। ये तो दोनों मिला करके वो एक घंटे में पहुंचता है। लेकिन एक बात तो तय है कि ए जब सी तक पहुंचता है और बी जब सी तक पहुंचता है तो दोनों का जो distance होगा वो ऐड करके 70 होगा। जैसे अभी दोनों का distance क्या था, सब्ट्रैक्ट करके 70 हुआ। देखिए दोनों का distance सब्ट्रैक्ट किया तो 70 आया। इस केस में उल्टा होगा, इस केस में होगा कि दोनों का distance मतलब एसी और बीसी दोनों को ऐड करेंगे तो 70 होगा। ये बात तो आप मानेंगे, ठीक है। तो यही अब हम लोग करते हैं, तो चलिए करते हैं एसी। तो distance ट्रैवल, तो फिर से लिख देता हूँ एसी, बचा हुआ distance वगैरह का स्टेटमेंट तो मैंने नीचे लिखा हुआ, आप उसको रेफर कर सकते हैं। एसी, एसी का distance कितना हो जाएगा, एसी कितना है, सेवन है, है ना। ये क्या है, distance, मैंने क्यों है distance वो नीचे एक्सप्लेन किया है। और बीसी का distance कितना है, बीसी का distance है हमारे पास सेवन बी, सॉरी सॉरी इस बार सेवन नहीं होगा, I beg your pardon, गलती है मेरी, सेवन नहीं होगा, सेवन तो तब था जब सात घंटे लग रहे थे, अब क्या है एक ही घंटा लग रहा है, ठीक है।
तो हम नहीं जानते ये कितना, लेकिन इतना तय है कि दोनों एक घंटे में मिलते हैं। मतलब ए से सी तक पहुँचने में इसको एक घंटा लगता है और बी से सी तक पहुँचने में भी एक घंटा लगता है। तभी तो एक घंटे में जाके मिल रहा है ना, चाहे वो स्लो चल रहा हो या तेजी से चल रहा हो, एक घंटा जैसे देखा तो देखा अरे यार वो तो एकदम बिल्कुल सामने है, तो एक घंटे में मिलते हैं। तो एक घंटा इसको भी लगा, एक घंटा उसको भी लगा। तो अब जरा हम distance निकालते हैं from A to C. A C का distance हो जाएगा, distance is equal to क्या होता है, speed मल्टीप्लाइड बाय time. तो speed कितना है, कार जो ए से स्टार्ट हो रही है सी तक पहुँच रही है, उसका speed कितना है, ए किलोमीटर पर आवर, नीचे लिखा है मैंने ए, और time कितना लग रहा है, एक घंटा, तो वन इंटू ए लिख देता हूँ चलिए। और यही इसी तरह से बी सी का speed, बी सी जो distance है वो कितना लग रहा है, सेम वही है, बी से सी तक पहुँचने का कार का speed कितना है, B kilometre per hour, B kilometre per hour, और इसका time कितना लग रहा है, एक घंटा लग रहा है, तो वन इंटू बी। तो ये आपका distance निकल गया। हम जानते हैं A C plus B C add कर देंगे तो वो हमारा 70 किलोमीटर आ जाएगा, है ना। ए बी का distance टोटल 70 था, आप देख सकते हैं नीचे, ये देखेंगे तो 70 आपको मिल जाएगा। ओके, ए सी हमारे पास कितना निकला, ए, बी सी कितना निकला, बी, दोनों को मिला के 70। देखिए एक इक्वेशन ये है हमारे पास और दूसरा इक्वेशन आपके सामने भी मैंने कैलकुलेट किया है, दूसरा इक्वेशन अभी आपके सामने मैंने यहाँ पे निकाला है। तो दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, मुझे विश्वास है कि आप आगे सॉल्व कर लेंगे। तो मैं आपको सॉल्व करके दिखा देता हूँ, देखिए। Okay, A minus B ten है और ऊपर में जो निकला है ए प्लस बी वन निकला है, आप उसको रेफर कर लेंगे। A plus B equals to कितना है, वन है, seventy, sorry seventy, A plus B equals to seventy. अब यहाँ पे नोटिसेबल बात है, ध्यान से देखिए, ये सब बातें बहुत फंडामेंटल हैं और बहुत कॉमन मिस्टेक होने वाली बात है, बहुत बच्चों को नहीं पता होता और रट लेते हैं कि ऐसा ही करना है। देखिए ये वाला आपको याद होगा, ये distance है, ए तो speed है, सॉरी ए तो speed है, लेकिन जब वन से मल्टीप्लाई हो गया था ये वन से, तो speed इंटू time था ना, वन तो time था, तो वन इंटू ए कर दिया तो क्या होगा, distance. तो ये एक distance है, बी भी एक distance है, दोनों distance को ऐड करेंगे तो distance मिलेगा। तो देखिए सेवेंटी तो किलोमीटर है ना, तो distance है। इसी तरह से दोनों distance को अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, याद रखिएगा सेवन ए था, वो तो सिंप्लीफाई करके ही आया है, लेकिन है तो सेवन ए। दोनों distance को हमने सब्ट्रैक्ट किया तो भी distance आना चाहिए, तो देखिए टेन किलोमीटर ये distance ही आया है, याद रखिएगा सेवेंटी था, कॉमन निकाल के काटा इसलिए। तो distance को distance से ही इक्वेट किया जा सकता है, distance को distance से ही जोड़ा जा सकता है, distance को distance से ही सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब हम दोनों को सॉल्व कर लेंगे। आ, आप देख सकते हैं कि इस एलिमिनेशन बहुत इंटरेस्टिंग है यहाँ पे। तो seven A equals to eighty आ गया, तो ए की वैल्यू आ जाएगी आपके पास फोर्टी, और ए की वैल्यू कहीं पे भी आप प्लग कर देंगे तो मैं रख देता हूँ forty minus B equals to ten, So minus B right side में चला जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा और टेन लेफ्ट में आ जाएगा, तो forty minus ten equals to B. So B equals to thirty kilometre per hour and A equals to forty kilometre per hour, है ना। ए क्या रिप्रेजेंट करता था, यहाँ लिखा है मैंने, आप देखिए। The speed of the car which starts from A is a kilometre. तो मतलब जो कार ए से स्टार्ट हो रही है उसका speed है 40 किलोमीटर पर आवर, और जो कार दूसरी वाली जो कार है वो जो बी से स्टार्ट हो रही है उसका distance है 70 kilometre per, sorry 30 kilometre per hour. ये speed है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो ये स्टेटमेंट आप अच्छे से लिख लीजिएगा। उम्मीद है कि ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा और ऐसा और जो भी सवाल होगा आप आराम से बना सकते हैं। मैं इसी सवाल को दोबारा बनाने की कोशिश करता हूँ और इस बार मैं इसी सवाल को एक, एक दूसरे रिलेशन से बनाने की कोशिश करूँगा। मैं देखता हूँ कि बनेगा कि नहीं बनेगा, लेकिन इस वीडियो में नहीं, क्योंकि इस वीडियो में इतना ही ऑलरेडी ऑलमोस्ट आधा घंटा हो चुका है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं और दूसरे सवाल लूँगा और एक दो वीडियो में ज़रूर मैं इसी सवाल को दूसरे तरीके से करके दिखाने की कोशिश करूँगा। आप वीडियो वॉच करिए, तब तक अच्छे से सीखिए। कोई दिक्कत होती है आप फीडबैक में कमेंट छोड़िए। वैसे भी कमेंट हमेशा आपको लिखना चाहिए। बहुत मेहनत करता हूँ मैं ये बनाने के लिए। आ, मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है कि आप लोग अच्छे से सीख सकें। जो मैथमेटिक्स का आप लोगों के मन में बहुत बार फोबिया होता है वो ख़त्म हो सके। आप Maths को समझें कि Maths बहुत अच्छा सब्जेक्ट है अगर आप उसको अच्छे से समझते हैं तो, और ये आपके जीवन में बहुत काम आएगा। इनफैक्ट सारे ही सब्जेक्ट काम आते हैं, ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ Maths ही काम आता है, आ, लेकिन सब्जेक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, तो आप इसको अच्छे से पढ़ें, अच्छे से समझें। यही मेरी पूरी कोशिश है। तो कमेंट आप जितना करेंगे, इस वीडियो को जितना शेयर करेंगे दूसरे बच्चों को फ़ायदा होगा, और सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे लिए बहुत अच्छा होगा। तब तक के लिए bye bye and thank you.